नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से वादा किया था upsi के लिए प्रीवियस ईयर पेपर लेके आऊँगा, साथ ही साथ जो है मॉक टेस्ट लेके आऊँगा। तो यहाँ पर जो है मूलविधि संविधान और सामान्य ज्ञान का 2017 का पेपर आ चुका है, 24 नंबर ये है और हम थोड़ा सा इधर उधर करके 40 क्वेश्चन आपके पास लेके आते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा गया था, निम्नलिखित में से किन कारणों के चलते एक चुनाव याचिका दायर की जा सकती है अथवा किसी निर्वाचन को दोस्तों यहाँ पर जो है रद्द किया जा सकता है। तो दोस्तों कौन सा इसमें से जो है कारण है? ए में बात हो रहा है कारण, ध्यान सुनिएगा, अपने चुनाव तारीख पर निर्वाचित जो उम्मीदवार हैं उस सीट के लिए योग्य नहीं था, माने कि वो जो है सीट के लिए योग्य नहीं था अथवा अपात्र घोषित हुआ था। तो इसके लिए दोस्तों जो है क्या हो सकता है, चुनाव याचिका दायर की जा सकती है या फिर कह सकते हैं कि निर्वाचन जो है इसका रद्द किया जा सकता है। तो ये वाला दोस्तों जो है आपका बिल्कुल वाला सही है। और बी में क्या बात हो रहा है, उम्मीदवार के निर्वाचित होने की संभावना को और बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय प्रतीक और राष्ट्रीय ध्वज का इस्तेमाल करना भी जो है रद्द करा सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए बी दोनों जिसमें है, यानी बी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। राष्ट्र प्रतीक और प्रतीक का आपके चिन्ह का प्रयोग नहीं करेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे, क्यू बुखार दोस्तों किस जीवाणु के कारण होता है? क्यू जो बुखार है वो किस जीवाणु के कारण होता है? तो क्यू जो बुखार है दोस्तों ये होता है आपका कॉक्सियला दोस्तों बर्नेटी दोस्तों ये एक जीवाणु है, इसी के कारण होता है। कॉक्सियला बर्नेटी जो है ये जो मवेशियों में होता है, मतलब भेड़ में, बकरी में, ये सब में ये होता है बुखार। और इस ये जान जो भी पाल जानवर है इनके में होता है। और जान जो लोग जानवरों के साथ या उनकी देखभाल करते हैं उनमें भी ये फैलने का खतरा रहता है, मतलब आदमियों में जो लोग उनके साथ रहते हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी संघ किस वर्ष दोस्तों स्थापित किया गया? जिन लोगों को पता है बता सकते हैं कौन से वर्ष में स्थापित किया गया। कौन सा भैया? अस्पृश्यता मतलब आप समझ ही रहे हैं, अस्पृश्यता मतलब छुआछूत की बात हो रही है, विरोधी संघ। तो दोस्तों ये जो जो स्थापित किया गया ये आपका 1932 में किया गया। तो यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। 1932 में दोस्तों पूना जो समझौता हुआ है 24 सितंबर 1932 के बाद महात्मा गांधी की रुचि सविनय अवज्ञा आंदोलन में नहीं रही। अब वह पूरी तरह से अस्पृश्यता जो अस्पृश्यता जो है विरोधी आंदोलन में रुचि लेने लगे तथा इस प्रकार अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग की स्थापना जो है 1932 में दोस्तों हुई, जिसका नाम बदल के मैंने परिवर्तित करके हरिजन सेवक संघ कर दिया गया दोस्तों। और श्याम, जो घनश्याम दास और बिड़ला और इसके जो प्रथम जो कहेंगे अध्यक्ष थे उनका नाम है घनश्याम दास बिड़ला, ठीक है। वर्ष 1933 में, वर्ष 1933 में दोस्तों साप्ताहिक आप जानते हैं हरिजन नामक पत्रिका का आरंभ गांधी जी ने यहाँ पर किया है। नेक्स्ट बात करेंगे, भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौते यानी एल बी ए पर हस्ताक्षर होने के बाद बांग्लादेश के साथ कुछ विशेष अंतः क्षेत्रों की अदला बदली करने तथा अंतः क्षेत्रों के निवासियों को नागरिकता देने के लिए संविधान के किस अनुसूची में संशोधन करने की आवश्यकता है? कौन से संविधान की अनुसूची में ये सब है? तो पहली अनुसूची दोस्तों राज्यों के क्षेत्र या फिर उनके जो मतलब जो भी उनका क्षेत्र अदला बदली ये सबसे संबंधित है। ऑप्शन नंबर आपका जो है बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी में संशोधन करने की आवश्यकता है, मतलब करना होगा कहेंगे तो। नेक्स्ट बात करेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का दोस्तों पहला संस्करण निम्न में से किस ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए जारी किया गया था? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का दोस्तों जो है पहला संस्करण जो है कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए जो है जारी किया गया था? तो याद रखिएगा उस समय एम एस डॉस किया गया था। Option number D right answer हो जाएगा। और एम एस डॉस के लिए दोस्तों जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का पहला संस्करण जो है जारी किया गया था। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रिमंडल सचिवालय का स्कंद नहीं है, कौन सा नहीं है विंग बताएंगे आपको बताना है। तो दोस्तों जो है क्या कर रहे हैं, मंत्रिमंडल सचिवालय का जो है प्रौद्योगिकी जो है ये नहीं है, तीन होते हैं, सॉरी यहाँ पर जो तीन होते हैं प्रौद्योगिकी नहीं है। कौन कौन सा होता है? तो देखिए सिविल स्कंद होता है, नागरिक दिया ही है, और उसका सैन्य स्कंद होता है, सेना दिया ही है, और आसूचना होता है स्कंद, तो दोस्तों ये भी आपका दिया है। तो कौन सा नहीं है प्रौद्योगिकी हो जाएगा, तीन होता है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। और सिविल स्कंद दोस्तों मुख्य स्कंद है जो केंद्रीय मंत्रिमंडल को परामर्श और सहायता उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत का पहला जो है आरक्षित वन है, कौन सा है दोस्तों आपको बताना है। भारत का पहला आरक्षित जो है वन है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ पर दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। बाद में दोस्तों ये पहले जो है इसको उद्यान और अभ्यारण्य घोषित किया गया था, बाद में भारत सरकार ने इसे जो है बाघ आरक्षित क्षेत्र दोस्तों घोषित कर दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, कौन सा विषय है जो कि समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? तो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है दोस्तों न्यास और न्यासी। न्यास और न्यासी दोस्तों जो है ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। इसमें समवर्ती सूची में दोस्तों जो आपके हैं वो बावन विषय हैं। अभी स्टार्टिंग में जो है मूलतः जो थे वो सैंतालीस थे और दोस्तों अभी बात करें रेल की तो रेल आपका संघ में आता है, बैंक व्यवसाय भी आपका संघ में आता है और ये दोस्तों जो है राज्य सूची में आता है मत्स्योद्योग। नेक्स्ट बात करेंगे शरीर के किस भाग में दोस्तों त्रिज्या अस्थि स्थित है। त्रिज्या अस्थि शरीर के किस भाग में स्थित है? तो याद रखेंगे कलाई में रेडियल दोस्तों बोन है या फिर कहेंगे त्रिज्या अस्थि है, ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हमारे देश में ग्रामीण विकास खालिस्तान के साथ शुरू हुआ। हमारे देश में ग्रामीण विकास के साथ शुरू हुआ, किसके साथ दोस्तों शुरू हुआ? तो सा, सामुदायिक विकास कार्यक्रम के साथ शुरू हुआ। सामुदायिक विकास कार्यक्रम के साथ शुरू हुआ। सर्वप्रथम देश में दोस्तों 2 अक्टूबर जो है आपका उन्नीस सौ बावन में दोस्तों तत्कालीन प्रधानमंत्री यानी जवाहरलाल नेहरू ने प्रारंभ किया था। नेक्स्ट बात करेंगे वह वह पहला मुगल शासक कौन था जिसने अपने सैन्य विजय अभियान में तुलुगमा नीति का दोस्तों यहाँ पर प्रयोग किया था। तुलुगमा नीति का प्रयोग करने वाला जो पहला मुगल शासक था उसको आपको बताना है। काफ़ी ये लोग जीत गए थे जो है, आप जानते हैं कि युद्ध यही सब जो नीति ये लोग अपनाते थे। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाबर। बाबर दोस्तों था जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर कह सकते हैं। और option number A right answer हो जाएगा। पानी दोस्तों ये इन्होंने क्या किया था पहले जो है याद रखेंगे तुलुगमा रणनीति, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने दोस्तों जो है उज़्बेकों की युद्ध नीति जो तुलुगमा पद्धति है, इसमें तोपों को सजाने का दोस्तों जो व्यवस्था है, एक विधि है, उसके हिसाब से ये आगे लगा देते हैं। और इब्राहिम लोदी को के बीच हुआ था तो ये हट मतलब हरा दिया था। तो बहुत सारे ऐसे युद्ध इन्होंने जीता है। ए मतलब मेन एक सौ चीज़ बात करें तो इधर के हमारे देश की शासक जो होते थे अपडेशन नहीं हुआ था। अगर आप देखेंगे तो हर एक हार का कारण जो हुआ है, भले ही दगाबाजी या कुछ भी रहा हो, लेकिन यहाँ पर अपडेट नहीं थे, मतलब क्या चल रहा है कहीं और, तो अभी तलवार पे हैं वो लोग लेके चले आए तोप, तो ऐसे ऐसे जो है जीते गए। नेक्स्ट बात करेंगे कृषि मंत्रालय द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में कौन सा राज्य सब्जी उत्पादन में सबसे ऊपर है? कौन सा राज्य जो कि सब्जी उत्पादन, देखिए उस समय का क्वेश्चन है तो उस समय के हिसाब से आंसर देंगे। तो उस समय दोस्तों जो है पश्चिम बंगाल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिम बंगाल दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? कृषि सब्जी मतलब सब्जी उत्पादन में उस समय कृषि मंत्रालय द्वारा जारी न्यूनतम आंकड़ों के अनुसार। अच्छा, तो उस समय सब्जी उत्पादन के दोस्तों जो है था उस समय आंकड़ों के अनुसार प्रथम। और उसके बाद बात करें तो मतलब 2017-18 में बात करेंगे तो यहाँ पर जो है उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान था। और यहाँ पर दोस्तों अगर 18-19 की बात करेंगे तो ये आंकड़ा बदलता जा रहा है, पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान था। तो सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश दिया ही नहीं था ऑप्शन में, तो सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे जनहित याचिका दायर करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। ए में बात हो रहा है जन, यदि जनहित याचिका उच्च न्यायालय में दायर की जाती है तो उसकी पांच प्रतिलिपियां दर्ज करानी होती है, ये मतलब सही नहीं है। बी, यदि जनहित याचिका उच्चतम न्यायालय में दायर की जा रही है, माने उच्च न्यायालय में करेंगे तो पाँच गो और यहाँ पर उच्चतम न्यायालय में करेंगे तो उसकी दो प्रतिलिपियां दर्ज करानी आवश्यक है, तो दोनों के दोनों यहाँ पर सही नहीं है दोस्तों, तो यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जनहित याचिका केवल दोस्तों जो उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय में दायर की जाती है तो जानते ही हैं, जब जनहित याचिका उच्च न्यायालय में दायर किया जाता है तो अदालतों सॉरी अदालत में याचिका के दो जो है प्रतिलिपि जो है यहाँ पर करानी पड़ती है, उच्च न्यायालय की बात हो रही है। और अगर बात करें याचिका एक जो है प्रति अग्रिम रूप से प्रत्येक जो है प्रतिवादी को भेजनी पड़ती है और इसका सबूत जो है जनहित याचिका में जोड़ा मतलब जोड़ना पड़ता है। यदि जनहित याचिका उच्चतम न्यायालय में दायर की जाती है तो उच्चतम न्यायालय में दोस्तों पाँच, माने इसमें करेंगे, एक सेकेंड, इसमें करेंगे तो पाँच चाहिए, इसमें करेंगे तो दो, जबकि इसमें उल्टा लिख दिया है, इसलिए यहाँ पर जो है आपका गलत है। एक सेकेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की विधि निर्माण शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए में क्या बात हो रहा है, ध्यान सुनिएगा। ए में है जिन राज्यों में द्विसदनीय विधायिका की व्यवस्था है वहां प्रस्तावित विधेयक जो है राज्य के ऊपरी और निचले दोनों सदनों में पारित होने चाहिए, मतलब कि ये होने चाहिए कि नहीं आपको बताना, ये गलत है। ठीक है, और जिन राज्यों में एक सदनीय विधायिका की व्यवस्था है दोस्तों उनके लिए प्रस्तावित जो विधेयक है राज्य के निचले सदन द्वारा एवं तत्पश्चात राज्य सभा द्वारा पारित होने चाहिए, ये भी आपकी गलत है, ध्यान से सुनिएगा क्या क्या चीज़ें होते हैं। किसी साधारण विधेयक को पारित कर, पारित करने में अंतिम अधिकार विधानसभा, उसकी जो विधानसभा है उसी को है। कुछ मामलों में विधान परिषद जिन राज्यों में द्विसदनीय विधायिका है उसकी बात हो रही है, ठीक है, इसे दोस्तों चार माह के लिए रोक सकती है। ठीक है, यहाँ पर जो है अंतिम निर्णय वहाँ से नहीं होगा, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा मतलब ये गलत हो जाएगा। बी वाला सुनिएगा, ये क्यों गलत है? जिन जो राज्यों में दोस्तों एक सदनीय विधायिका की व्यवस्था है उनके लिए प्रस्तावित विधेयक निचले सदन द्वारा पारित करके दोस्तों सीधे जो है राज्यपाल को दिया जाता है, तो इसमें राज्यपाल की चर्चा ही नहीं है, तो ये भी अब तो यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहाँ पर दोनों ये वाला है ना, दोनों नहीं, तो ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, एक कंप्यूटर उपयोगकर्ता को उसकी जो है विशिष्ट पहचान जैसे उंगलियों के निशान, वाणी एवं नेत्रपटल के माध्यम से पहचानने की जो विधि है उसको कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों का कई बार एग्जाम में हो चुका होगा, क्या हो चुका होगा भैया, उसको कहते हैं बायोमेट्रिक। क्या कहते हैं, अंगूठी का निशान, मैंने उंगली का निशान, ये बता रहे हैं ना, उंगलियों का निशान, वाणी बोलने का क्या बोल रहा है। फिर नेत्र पटल देखे होंगे, कई लोग चेहरा का लॉक लगाते हैं, आँख का लॉक लगाते हैं, तो ये सब ये सब इसको क्या कहते हैं, बायोमेट्रिक्स कहते हैं। ये सभी लोग आप जानते हैं। बायोमेट्रिक्स जो है इसमें कहेंगे जो दो प्रकार के होते हैं, इसका वर्गीकरण जो किया गया है, एक व्यवहारिक और दोस्तों एक शारीरिक। शारीरिक में क्या होगा, चेहरा, फिंगरप्रिंट, हाथ, उंगली, डीएनए, आँख का जो भी हो गया। और जो व्यवहारिक है भैया वो है आपका हस्ताक्षर, आवाज़, स्ट्रोक स्ट्रोक है वो सब। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुपरक संकल्प में अभिव्यक्त मौलिक प्रतिबद्धताओं की वह सूची है जिसे हमारे संविधान में स्थान दिया गया। तो दोस्तों इनमें से कौन सा है सभी लोगों को बताना है, पढ़ करके बताइए। समानता माने समानता आपका हो गया, स्वतंत्रता हो गया, भारतित्व हो गया और समाजवाद या फिर संप्रभुता। बी में है समानता, स्वतंत्रता, लोकतंत्र, संप्रभुता और एक एक सर्वदेशीय पहचान। सी में आपका है दोस्तों आपका समानता, स्वतंत्रता, संप्रभुता, समता, समानता, स्वतंत्रता, भारतित्व, भ्रातृत्व और लोकतंत्र और संप्रभुता। तो जिन लोगों को पता है बताएं। देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा यहाँ पर सर्वदेशीय एक पहचान जो है बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 22 जनवरी याद रखेंगे, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में दोस्तों उद्देश्य जो आप उद्देश्य का जानते होंगे तो उस समय जो किसने इसको मतलब प्रस्ताव रखा था तो आप जानते हैं किसने रखा था, जवाहरलाल नेहरू जी ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखेंगे कि इसमें दोस्तों क्या क्या बात किया गया, तो भारतीय संविधान की दोस्तों उद्देश्य उद्देशिका में क्या क्या है, भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक जो है गणराज्य के रूप में घोषित किया गया है। तो इसमें उद्देशिका में दोस्तों विचार, विव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता की बात की गई है। इसमें प्रतिष्ठा और अवसर के दोस्तों समानता उल्लेखित है। अब बयालीसवां संविधान संशोधन में दोस्तों समाजवादी और पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जो है जोड़ा गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन जो है छिहत्तर है, उन्नीस सौ छिहत्तर याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। तो बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे आदिवासी गोत्र, आदिवासी गोत्र महासभा दोस्तों वर्ष दो हज़ार एक में प्रारंभ किया गया था। एक सामाजिक आंदोलन है जिसने केरल के भूमिहीन आदिवासियों में भूमि पुनर्वितरण करने की मांग की। इस आंदोलन के नेता दोस्तों हैं, इस जो आंदोलन था दो हज़ार एक वाला, इसके नेता कौन थे तो याद रखेंगे चेकोट, चेकोट करियन जानू हैं। चेकोट करियन जानू दो हज़ार एक में प्रारंभ हुआ है आदिवासी जो है गोत्र महासभा। और दोस्तों याद रखेंगे कि इस आंदोलन में क्या हुआ था कि केरल में जो भूमिहीन आदिवासियों में दोस्तों भूमि का पुनर् जो है वितरण करने की मांग की गई थी। याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट नाम इनका याद रखेंगे, जानू नाम है, यानी कि चेकोट करियन जानू। नेक्स्ट बात करेंगे प्रथम जो है संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में दोस्तों जोड़े गया, क्या जोड़ा गया तो नौवीं अनुसूची जोड़ा गया, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में समझाया था। दोस्तों याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद इकतीस और क में और ख में, मतलब इकतीस का क और ख दोस्तों जोड़ेगा इसमें, इसके जरिए से। और संसद द्वारा विधि जो विशेष को जो जिन्हें न्यायिक समीक्षा से बचाव दिया जाना जो आशयिक हो नौवीं अनुसूची में रखा जा सकता है दोस्तों। और यहाँ पर जो है वर्तमान में नौवीं अनुसूची में दोस्तों दो सौ चौरासी विधियाँ शामिल की गई हैं, किंतु I R कोले बनाम जो तमिलनाडु ये वाद था दो हज़ार सात का दोस्तों के मामले में उच्च न्याय उच्च <clears throat> उच्चतम न्यायालय ने दोस्तों क्या कहा है, अभी निर्धारित किया कि उन्नीस सौ तिहत्तर से नौवीं अनुसूची में डाले गए विधि की की न्यायिक समीक्षा हो सकती है। माने उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद जो भी नौवीं अनुसूची में डाला गया उसका न्यायिक समीक्षा हो सकता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन हमारा नौवीं अनुसूची के बारे में ही था, पहला संशोधन। नेक्स्ट बात करेंगे संसद की कार्यवाही के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। <clears throat> सॉरी, तो संसद सदन को दोस्तों संसद की बहस और कार्यवाही में कार्यवाही के प्रकाशन पर रोक लगाने का अधिकार मैंने कौन सा है, दोनों में से कौन सा यहाँ पर सही है। तो दोस्तों ये वाला आपका सही है, ए राइट आंसर हो जाएगा, मतलब ए सही है। बी में क्या बात हो रहा है, सदन को संसद की गैलरियों में जो है गैर सदस्यों और अतिथियों के प्रवेश पर किसी भी वक्त रोक लगाने का अधिकार है, ये भी सही है। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर है ए और बी दोनों सही, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। ठीक है, ये सब याद रखेंगे। चवालीसवां संविधान संशोधन है और उन्नीस सौ अठहत्तर है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कौन सा राज्य दोस्तों भारतीय संविधान की जो है छठवीं अनुसूची में दोस्तों उल्लेखित नहीं है। देखिए छठवीं जो मतलब छठवीं जो अनुसूची है दोस्तों वो किसके बारे में नहीं है। देखिए भैया ये बात होती है इसमें जनजातियों की, जनजाति क्षेत्रों की, किसकी किसकी, तो भैया असम की, मिजोरम की, त्रिपुरा की और मेघालय की, मेघालय की। तो यहाँ की जनजातियों की बात होती है, नागालैंड की बात नहीं होती है। तो ये जो नहीं है यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। इसमें नियंत्रण की बात की गई है पांचवी अनुसूची में दोस्तों, ये सब चीज़ें बात की गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे वर्ष जो है दो हज़ार सोलह में पारित है। क्या पारित है? मातृत्व लाभ अधिनियम में संशोधन के तहत पहली बार मां बनने वाली औरतों के लिए मातृत्व अवकाश की अवधि दोस्तों 12 सप्ताह से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, ये आपसे पूछा गया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो है उस समय टाइम पे चल रहा था एग्जाम में 2016 का ये है ही, तो जानते हैं 12 सप्ताह से बढ़कर के 26 सप्ताह कर दिया गया था। याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है, 12 सप्ताह से बढ़कर के 26 सप्ताह, मतलब पहली बार जो माँ बन रही है उनके लिए दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों कुरियर सेवाओं में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश माने एफडीआई के बारे में कौन सा सही है ये आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कुरियर सेवाओं में दोस्तों एफडीआई की सीमा एफ आई पी बी मार्ग द्वारा दोस्तों जो है सौ परसेंट थी, यानी कि यहाँ पर जो राइट आंसर आपका बी ही हो जाएगा। परंतु अब जो है समस्त सीमा को जो है अबाधित व्यापार मार्ग के तहत अनुमति है, तो बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एक सेकेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें भारत पाकिस्तान सीमा पार करने वाली एकमात्र सड़क स्थित है? कौन से राज्य में दोस्तों जो है आपको बताना है, राज्यों कर दिया है। तो दोस्तों कौन सा राज्य है? तो भैया ये राज्य है आपका पंजाब। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों पंजाब और पंजाब में दोस्तों जो है पाकिस्तान और भारत में जाने वाली जो दोस्तों सीमा है उसका नाम है, क्या नाम है भैया? Grand trunk road. Grand trunk road दोस्तों एकमात्र सड़क है। यह जो सड़क है वो अमृतसर पंजाब और पाकिस्तान के लाहौर के बीच में दोस्तों है। और अटारी एवं बाघा सड़क मार्ग से सीमा पार करने का दोस्तों एक जो एकमात्र निर्धारित स्थान है। अब दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाए, यहाँ जो दोनों जो भी देश है उनकी सीमा गुजरती है, तो यहाँ पर राइट आंसर डी ही होगा। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, किसी सांसद किसी सांसद के पद त्याग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए में बात हो रहा है भैया, पद त्याग उस तारीख से प्रभावी होगा जिस दिन अध्यक्ष त्यागपत्र स्वीकार कर ले लेते हैं तथा पद त्याग स्वीकृत होने के बाद सदस्य के पास त्यागपत्र वापस लेने का विकल्प नहीं रहता है। तो यहाँ पर ये सही है या फिर गलत है? तो ये सही है दोस्तों। क्या बात कर रहा है बी में? बी में बात हो रहा है अगर सांसद ने अपना पद त्याग प्रभावी होने के लिए कोई भविष्य की तारीख निर्दिष्ट की है, मैंने बताया कि भविष्य में हो जाएगा, तो यदि उसी दौरान अध्यक्ष ने त्यागपत्र स्वीकार कर लिया तो पद त्याग उस तारीख से प्रभावी हो जाएगा। तो दोनों के दोनों सही है, यानी सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे भारतीय दंड संहिता की धारा दोस्तों तीन सौ सतहत्तर। देखिए उस समय इसमें काफ़ी बात हो रहा था इसलिए है, अभी जो है अभी भी कुछ दिन पहले इस जो है इसको रद्द कर दिया गया है। तो तीन सौ सत्तर जो है किस विषय में है? तो देखिए ये जो है भैया अप्राकृतिक जो है <clears throat> अपराध से है। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी लोग जानते ही हैं इसमें जो पहले था वो दस वर्ष का कारावास, आजीवन कारावास, अप्राकृतिक मतलब पशुओं, महिलाओं, ये सब अप्राकृतिक जो भी है, पुरुष, ये सब रिलेटेड आप जानते ही होंगे। तो यहाँ पर जो भी है सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अभी याद रखिएगा ये रद्द कर दिया गया 2018 में। नेक्स्ट बात करेंगे भूकंप जो सतह पर दोस्तों चट्टान के विस्फोट से उत्पन्न भूकंपीय दोस्तों जो है यहाँ पर तरंगों के कारण खानों में होते हैं उनको क्या कहा जाएगा? तो ये विस्फोट के कारण होते हैं। आप जानते हैं पहाड़ी इलाका में जो है चट्टानें निकालने के लिए आप जो है खानों में क्या करते हैं, उस पर डाल देते हैं बम और उड़ा देते हैं और फिर उसके बाद भूकंप वहाँ पर इसीलिए आते रहते हैं, तो विस्फोट भूकंप कहते हैं इनको, याद रखिएगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट बात करेंगे वित्तीय वर्ष 2016-17 का पूछा गया था दोस्तों कि भारत में अगर तीस हज़ार रुपये कमाने वाली महिलाओं के लिए दोस्तों आयकर दर क्या रहेगा, तो जीरो परसेंट रहेगा। तो बी जो है यहाँ पर था, उस समय जो है छूट दी गई थी, तो यहाँ पर जो अभी तो अभी भी जीरो ही रहेगा क्योंकि अभी तो कम ही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, अभी तो काफ़ी बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो है वर्ष 2014 में संसद में प्रस्तुत किए गए दिव्यांगजन अधिकार विधेयक 2014 में दिव्यांगजन जो है अधिकार विधेयक हुआ है, उसमें क्या बात हो रही है के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। ठीक है, अब दोस्तों ध्यान से सुनेंगे। ए में क्या बता रहा है, न्यूनतम 40% दिव्यांगता से प्रभावित, माने चार चालीस परसेंट दिव्यांगता माने अपंगता या फिर कह लीजिए विकलांगता रहेगी, प्रभावित जो लोग रहेंगे, कुछ सुविधाएं उपलब्ध होगी जैसे कि शिक्षा, रोजगार में दोस्तों आरक्षण, सरकारी योजनाओं में दोस्तों आपकी वरीयता देने इत्यादि की चीज़ यहाँ पर रहेगा। तो बिल्कुल ये वाला आपका राइट है। बी में क्या बता रहा है, यह विधेयक दोस्तों दिव्यांगों को कुछ अधिकार प्रदान करता है जैसे कि सभी सार्वजनिक भवनों, अस्पतालों, यातायात के माध्यमों, निर्वाचन केंद्रों में दिव्यांग अनुकूल जो प्रवेश व्यवस्था इत्यादि। बिल्कुल ये वाला भी सही है। तो यानी कि जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। ठीक है, दिव्यांग अधिकार जो 2016 है दोस्तों, इसमें 21 वर्ष पुराना जो है उन्नीस सौ एक सेकेंड उन्नीस सौ पंचानवे में राजस्थान दोस्तों इसने ले लिया 2016 वाले ने। और यहाँ पर 21 प्रकार की अक्षमताएं यहाँ पर बताई गई हैं अलग अलग चीज़ों में। तो यहाँ पर जो भी चीज़ें बात की गई हैं दिव्यांगजनों के बारे में, बिल्कुल ये वाला सही है। नेक्स्ट बात करेंगे, किन्हें अग्रिम दोस्तों कर के भुगतान में दोस्तों छूट प्राप्त है, किनको जो है छूट प्राप्त होगा। तो देखिए दोस्तों जो आवासी हैं और वरिष्ठ नागरिक हैं इनको था छूट प्राप्त, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। याद रखेंगे आयकर अधिनियम के दोस्तों दो हज़ार सॉरी दो सौ आठ जो धारा है उसके अनुसार जो है इनको छूट है, जिसकी एक वित्तीय वर्ष के दोस्तों अनुमानित देयता जो दस हज़ार रुपये अथवा अधिक है, तो उनको अग्रिम रूप से दोस्तों यहाँ पर जो है भुगतान करने पर छूट यहाँ पर मिलेगा। दो हज़ार सात सॉरी दो सौ सात और दो सौ आठ काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है भुगतान से ही संबंधित है, तो याद रखेंगे धारा नंबर आयकर अधिनियम का। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे निम्न में से किस भारतीय राज्य में दोस्तों जंगल सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में फैले हुए हैं। तो देखिए इसका आंसर अभी बात करेगा तो बदल जाएगा, उस समय जो आंसर आया था वो आपका क्या हो जाएगा, उस समय आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन अभी ऑप्शन में देखिए मध्य प्रदेश है ही नहीं, तो मध्य प्रदेश पहले स्थान पे कहेंगे, मध्य प्रदेश आ जाएगा तो ठीक है, मान लीजिए आ गया तो मध्य प्रदेश पहले करेंगे, अरुणाचल प्रदेश है, उसके बाद आपका छत्तीसगढ़ है।
छत्तीसगढ़ है इसके बाद। तो ऑप्शन में ऐसा कुछ है नहीं तो अरुणाचल प्रदेश ही मारेंगे, सी अभी भी आ जाएगा तो, लेकिन मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ आ जाएगा तो मध्य प्रदेश पहले मारेंगे, फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़। तो दोस्तों अभी की बात करें तो 29 दिसंबर मतलब 2020 के लास्ट तक दोस्तों, 2019 तक दोस्तों बात करेंगे, 19 के लास्ट तक 20 तक 24.56 दोस्तों हिस्सा जो है भारत के भूमि का पेड़ों से घिरा हुआ है, 24.56। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, ये यातायात संकेत है या फिर कहें तो ट्रैफिक रूल का कोई सिंबल दे रखा है, इसका मतलब पूछा था। तो यहाँ पर ध्यान से अगर आप देखें तो एक गोला है और एक, एक भरा हुआ गोला है और इसमें बस बनाया गया है। कई लोग को ये ऑल आउट लग सकता है लेकिन ऐसा है नहीं भैया जी, ठीक है। तो ये भैया है बस, और बस के लिए क्या इसमें क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर बताया कि आगे बस डिपो स्टॉप है, बिल्कुल ये वाला आपका बना है ना, इससे आप कलर हल्का सा मतलब आप समझेंगे कि यहाँ पर रोकने वाला है, यहाँ पर मिल जाएगा बस तो ये ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। बस आ सकती है, मतलब ये सही हो नहीं होगा, ठीक है, ये बस निषिद्ध होता है ऐसे जब कटा रहेगा तब, बस पार करना मना है, ये भी आपका ऐसे ही रहेगा, पी से हटा देगा तो ठीक है, पी को काट देगा तो। नेक्स्ट बात करेंगे भारत में दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है सिलिमनाइट दोस्तों का सबसे बड़ा उत्पादक है। सिलिमनाइट का दोस्तों कौन सबसे बड़ा उत्पादक है आपको बताना है। तो देखिए जो भी राज्य हैं उनका जो नाम है कुछ इस प्रकार से है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है, तो जो भी ऑप्शन में रहेगा उड़ीसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है, बी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। फिर उसके बाद केरल भी है दोस्तों, महाराष्ट्र भी है और ये सब हैं, तो जो भी ऊपर के रहेंगे उसमें से ऑप्शन चेक करेंगे। तो आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा है, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और काइना जो काइनाइट होता है या फिर सिल्मेनाइट होता है, ये सभी जो है या फिर कहेंगे कि अंडालुसाइट जो होता है, ये सब क्या होते हैं, अल्मोनियम दोस्तों सिलिकेट के खनिज हैं, याद रखेंगे। और जैसा क्वेश्चन पूछता है वैसा आप आंसर करेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे राज्य, राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं के अंतर्गत किस अनुच्छेद में दोस्तों क्या क्या आ गया है, ध्यान से सुनेंगे। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण के विषय में कहा गया है। माने जो भी हमारे राज, राष्ट्र के प्रतीक हैं या फिर कोई स्थान है उसका आपको रक्षा करना है, संरक्षण करना है, गंदा नहीं करना है, तोड़ना नहीं है। तो ये जो है आपका अनुच्छेद नंबर उनचास में दोस्तों कहा गया है, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भारत की प्रतिरक्षा और सुरक्षा से जुड़े किस संगठन का दोस्तों ध्येय क्या है, उद्यम, निष्पक्षता और सच चरित्रता। तो दोस्तों किसका ये जो है आ, कहेंगे वाक्य आदर्श वाक्य है, तो ये जो है भैया सीबीआई का जो है आदर्श वाक्य है, यानी केंद्रीय जांच ब्यूरो, यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। सीबीआई का दोस्तों ये जो है कहेंगे <clears throat> दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो का आदर्श वाक्य है जो है उद्यम, निष्पक्षता और आपका सच चरित्रता, ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे चौदहवें दोस्तों वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो चौदहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष थे why we Reddy, यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, केंद्र व राज्यों के मध्य दोस्तों वित्त के बंटवारे पर दोस्तों अपनी सिफारिश देने के लिए राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का दोस्तों गठन किया जाता है। और भारतीय रिजर्व बैंक के दोस्तों पूर्व जो यहाँ पर जो अध्यक्ष थे वो आपके क्या हो जाएगा, गवर्नर दोस्तों जो why we Reddy थे यही अध्यक्ष थे चौदहवें। और पंद्रहवें याद रखेंगे कौन है भैया, एन के सिंह जी हैं, तो ये भी याद रखेंगे, एग्जाम में आ गया तो। नेक्स्ट बात करेंगे सूचना का अधिकार आरटीआई अधिनियम कौन सी धारा है जो कि केंद्रीय सूचना आयोग सीआईसी के साथ साथ दोस्तों राज्य सूचना आयोगों को भी यह अधिकार देती है कि वह सरकारी प्राधिकरण लोक सूचना अधिकारी यानी पीआईओ एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकरण यानी एफएए के विरुद्ध शिकायतों को भी दर्ज कर सकता है। माने कौन से धारा में ये कहा गया है? तो दोस्तों याद रखेंगे ये जो है आरटीआई जो आपका अधिनियम है, यहाँ पर दोस्तों बात किया गया आपके धारा नंबर 18 में। धारा नंबर 18 में दोस्तों जो है ये बात किया गया, ये सब वर्णित है। और आरटीआई जानते हैं 2005 है और 15 जून जो है 2005 को दोस्तों जो है अधिनियमित ये सब किया गया है। और 12 अक्टूबर को दोस्तों जो है 12 अक्टूबर से दोस्तों जो है ये सभी 2005 में ही ये सब धारा जो है लागू हैं। नेक्स्ट बात करेंगे वित्त मंत्रालय के अधीन दोस्तों खाली स्थान है एक जो है विधि प्रवर्तन संस्था है, कौन सी है जो धोखाधड़ी जो है अपवंचन तथा काले धन को वैध बनाने जैसे भारतीय कर कानूनों को के उल्लंघन की जांच करता है, कौन सा इनमें से है जो कि जांच करता है? तो दोस्तों ये जो है आप समझ रहे हैं काला धन की बात हो रही है, तो आयकर जांच महानिदेशालय, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये सब आप जांच करता है इसके माध्यम से, ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है बी राइट आंसर हो जाएगा, आयकर जांच महानिदेशालय। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों, भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों के संदर्भ में कौन सा सही है? ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पर अस्पृश्यता एक अपराध है, मैंने जानते हैं आप ये किसमें अनुच्छेद नंबर 17 में है। और दोस्तों ऐसा आचरण करने वाले को दोस्तों कानूनी सजा मिल सकती है, बिल्कुल ये वाला सही है। और दोस्तों आपका जो यहाँ पर बी में बात हो रहा है, भारत के नागरिक किसी अन्य देश से दोस्तों उपाधि ग्रहण, ये भी आप जानते हैं उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे, नहीं ग्रहण कर सकते, ये भी आपका सही है। तो यहाँ पर जो है मौलिक अधिकार के लिए दोनों के दोनों सही है, यानी ए और बी दोनों, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, वर्ष 2016 में दोस्तों विषय उन्मूलन की घोषणा के लिए की गई, कौन से उन्मूलन की दोस्तों यहाँ पर बात की गई तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस के दिन दोस्तों ये किया गया है। ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 2019 में दोस्तों हेपेटाइटिस बी का याद रखेंगे जो आ, है उसका उन्मूलन का दोस्तों निवेश है, हेपेटाइटिस उन्मूलन में निवेश, ठीक है। <clears throat> ये भी घोषणा आपका किया गया, ये भी याद रखेंगे। ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, ये खाली स्थान है, कौन सा मामला है, मामले के बारे में बात हो रही है। मामला भारतीय अदालत में दायर किया गया एक जो है निर्वाह व्यय से संबंधित मुकदमा था। क्या मुकदमा था उसके बारे में डिस्कस हो रहा है। इस मामले में दोस्तों क्या हुआ था, बासठ वर्षीय मुस्लिम महिला को उसके पति ने दोस्तों कब दिया है, उन्नीस सौ अठहत्तर में दोस्तों तलाक दे दिया। उसने अपने बच्चों के भरण पोषण के लिए धन मांगा और जो है उच्चतम न्यायालय में मुकदमा जीत भी लिया, परंतु उसे निर्वाह व्यय नहीं दिया गया क्योंकि उसी दरमियान देश के कानून में दोस्तों बदलाव किए गए थे। तो कौन सा ये मामला था ये आपको बताना है। तो दोस्तों भैया उन्नीस सौ अठहत्तर का ये मामला है, इंदौर निवासी बासठ वर्षीय जो है, यहाँ पर दोस्तों मामला जो है शाह बानो का है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पांच बच्चों की माँ थी शाह बानो और को दोस्तों उसके पति जो है मोहम्मद खां ने तलाक दे दिया था। शाह बानो ने गुजारा भत्ता पाने के लिए कानून की शरण ली थी। सात वर्ष पश्चात मामला उच्चतम जो है न्यायालय पहुंचा। उच्चतम न्यायालय ने अपराध दंड संहिता की धारा 125 दोस्तों 125 के अंतर्गत जो है निर्णय दिया, जो हर किसी पर चाहे वह किसी भी धर्म, जाति, संप्रदाय का हो लागू होता है। न्यायालय ने शाहबानो के पक्ष में फैसला सुनाते सुना सुनाया और यहाँ पर जो है लागू करने का यहाँ पर कहा और मोहम्मद खान को गुजारा भत्ता देने का आदेश दिया। हाँ, फिर क्या हुआ था जानते हो दोस्तों, तो यहाँ पर जो है ऑल इंडिया दोस्तों मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने शाहबानो के केस में उच्चतम न्यायालय के फैसले का जो है पुरजोर विरोध किया है और मतलब उस समय किया था। शाहबानो के कानूनी तलाक भत्ते पर दोस्तों देर भर में देश भर में क्या हुआ, राजनीतिक जो है बवाल मच गया था और राजीव गांधी सरकार ने मुस्लिम महिलाओं को मिलने वाले मुआवजे को निरस्त करते हुए एक वर्ष के भीतर मुस्लिम महिला जो है तलाक में संरक्षण का अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छियासी जो है इन्होंने जो है पारित कर उच्चतम न्यायालय के फैसले को पलट दिया। तो कितना गलत किया। ऑप्शन में यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये आपके 40 क्वेश्चन थे जो कि आपके प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था। ये पेपर जिसने भी किया था बहुत ही हार्ड था। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद होगा। आगे आने वाले मॉक टेस्ट का इंतजार कीजिएगा। ऐसे एग्जाम से पहले सभी मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करा दिए जाएंगे, जिससे एग्जाम में अधिक से अधिक आप वीडियोस से के माध्यम से जो है याद करके जो है एग्जाम में आप अच्छा से अच्छा परफॉर्मेंस दे सकें। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Like and share.